Hello friends, welcome to my channel Priya's Lovely Kitchen. आज हम बनाएंगे एकदम रेस्टोरेंट जैसे टेस्टी भिंडी मसाला। जरूर आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, आपको पसंद आएगी। अगर मेरी आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी, पसंद आई तो LIKE और SHARE करना मत भूलिए। तो चलिए देखते हैं भिंडी मसाला बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता होगी। भिंडी मसाला बनाने के लिए इधर मैंने 250 ग्राम भिंडी धो के ली है। भिंडी को अच्छी तरह से धो के पोंछ के लेना है। इस भिंडी के लिए मसाला बनाने के लिए हमें चाहिए एक स्मॉल साइज़ का प्याज, जिसे कि मैंने एकदम बारीक पतले स्लाइस में कट किया है। एक स्मॉल साइज़ का tomato, इसे भी कट किया है। दो चम्मच मूंगफली, मूंगफली को इसी तरह से दरदरा कूटा है। आप चाहे तो मिक्सर में ग्राइंड कर सकते हो, नहीं तो खलबत्ते में भी कूट सकते हो। दो बड़े चम्मच तेल, एक बड़ा चम्मच सूखा नारियल। इधर मैंने सूखा नारियल के स्लाइसेस लिए हैं, आप डेसिकेटेड ड्राई coconut भी ले सकते हो। चार पांच लहसुन की कलियां और एक इंच अदरक। तीखापन के लिए तीन चार हरी मिर्च, आधा चम्मच जीरा, हींग, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच kashmiri लाल मिर्च पाउडर। ये ज़्यादा तीखी नहीं है, इसीलिए मैं इसमें हरी मिर्च डाल रही हूँ। आपने तीखी लाल मिर्च यूज़ की है तो हरी मिर्च मत डालिए। आधा चम्मच garam masala, टेस्ट के लिए नमक, कटा हुआ हरा धनिया और करी पत्ते। तो चलिए भिंडी मसाला बनाना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले ये जो भिंडी है, भिंडी को हम कट करके फ्राई करेंगे। तो भिंडी के ये पीछे वाला और डंठल वाला भाग हटाएंगे और दो टुकड़ों में इसे लंबा लंबा में कट करेंगे। देखो, इसे मैंने बीच में से कट किया है। आप चाहिए तो इसी तरह से कट कर सकते हो, नहीं तो दो टुकड़ों में कट कर सकते हो और चार टुकड़ों में भी कट कर सकते हो, लेकिन मुझे भिंडी इसी तरह से कट करना पसंद है। तो एक भिंडी के मैं दो टुकड़े कर रही हूँ। बड़ी भिंडी है तो एक भिंडी के तीन भी टुकड़े आप कर सकते हो। तो चलिए इसी तरह से हम सारे भिंडी को कट करेंगे। तो ये सारे भिंडी को मैंने कट करके लिया है। अब हम इसे शालो फ्राई करेंगे। अब हम मसाला बनाएंगे। गैस के ऊपर मैंने पैन गरम करने के लिए रखा है। इसमें एक छोटा चम्मच तेल डालेंगे, प्याज डालेंगे और प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। प्याज अच्छी तरह से भूनना चाहिए। तो इसी तरह से प्याज अच्छी तरह से भून गया है। अब मैं इसमें डालूंगी सूखा नारियल और सूखा नारियल को 25-30 सेकेंड भूनूंगी। अब इसमें डालेंगे tomato और tomato को भी मीडियम फ्लेम पे थोड़ा tomato सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। Tomato सॉफ्ट दिखने लगे हैं। अब मैं इसे मिक्सर की जार में निकालूंगी और इसी में हम डालेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च और इसे ठंडा होने के बाद एकदम स्मूथ पीसेंगे। इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है।
वही पैन में मैं डालूँगी एक बड़ा चम्मच तेल और एक भिंडी। और भिंडी को मध्यम आंच पे अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। ये भिंडी फ्राई करने में तकरीबन तीन से चार मिनट लगेंगे। जब हम इसी तरह से भिंडी फ्राई करते हैं तो मसाला में भिंडी डालते हैं तब भिंडी बिल्कुल ही स्टिकी नहीं बनती है और खाने के लिए बहुत ही टेस्टी लगती है। भिंडी फ्राई हो गई है। भिंडी को एक प्लेट में निकालेंगे। हमारा मसाला भी पीस के तैयार है। वही पैन में मैंने एक बड़ा चम्मच तेल डाला है। तेल को गर्म होने देते हैं। ज़ीरा डालेंगे। ज़ीरा चटकने लगा है। अब हम इसमें डालेंगे करी पत्ते, थोड़ा हींग, पिसा हुआ मसाला डालेंगे। मिक्स करेंगे मसाला को अच्छी तरह से। गैस की आग धीमी रखनी है। अब हम इसमें डालेंगे बाकी सारे मसाले, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, कटा हुआ हरा धनिया, थोड़ा टेस्ट के लिए नमक और पीसी हुई मूंगफली। मिलाते हैं इन सारी चीज़ों को और लो टू मीडियम फ्लेम पे मसालों से तेल अलग होने तक इसे भूनना है। हमने इसमें पानी नहीं डाला है, इसीलिए मसाला बहुत जल्दी से भून जाता है। तो ये मसाला भून के तैयार है, मसालों से तेल अलग होने लगा है। ज़रूरत के अनुसार हम इसमें पानी डालेंगे। जैसे आपको ग्रेवी थिक चाहिए, पतली चाहिए, उस हिसाब से आप पानी कम ज़्यादा कर सकते हो। इसे उबाल आने देते हैं। garam masala डालेंगे और मिक्स करेंगे। ग्रेवी को उबाल आया है। अब हम इसमें डालेंगे भिंडी। मिक्स करेंगे। गैस की आग धीमी करेंगे और पैन के ऊपर ढक्कन रख के बिल्कुल धीमी गैस पे इसे पाँच से छः मिनट पकाएँगे। भिंडी को ज़्यादा पकने मत दीजिए क्योंकि ऑलरेडी भिंडी पक चुकी है। पाँच मिनट हो गए हैं। ढक्कन निकालेंगे। वाओ, बहुत ही अच्छी एक ग्रेवी वाली भिंडी मसाला बनके तैयार है। इसे एक बार मिक्स करेंगे। अब मैं गैस बंद करूँगी। भिंडी मसाला को एक सर्विंग प्लेट में सर्व करेंगे। देखो, इसकी ग्रेवी भी कितनी अच्छी तरह से ठीक बन गई है और खाने के लिए बहुत ही टेस्टी लगती है। गार्निशिंग के लिए थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। आप ये भिंडी मसाला कौन सी भी रोटी के साथ, नान के साथ, नहीं तो चावल के साथ भी खा सकते हो। ये चावल के साथ भी खाने के लिए बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलो आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, आपको पसंद आएगी। मेरी आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी, पसंद आई तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए। तो चलिए फिर हम मिलते हैं इसी ही नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, have a nice day.